नमस्कार, मैं रवीश कुमार। 236 करोड़ का चंदा कोई कंपनी bjp को क्यों देगी? जिस कंपनी ने 236 करोड़ रुपए bjp को दिए हैं, उसके कर्मचारी क्या इसे रिश्वत की तरह देखते होंगे या उन्हें अब रिश्वत की जगह राष्ट्रीय योगदान दिखाई देने लगा है? इस होली एयरटेल की मूल कंपनी भारती एंटरप्राइजेस के कर्मचारियों ने कितनी खुशी मनाई होगी कि अपनी तो सैलरी बढ़ती है कछुए की चाल से और bjp को 236 करोड़ का चंदा दे दिया जाता है खरगोश की दौड़ से। एयरटेल में करीब सत्तर हजार से अधिक कर्मचारी हैं। उनके व्हाट्सएप ग्रुप में इस 236 करोड़ को रिश्वत कहा जाता होगा या राष्ट्रीय योगदान। क्या उस ग्रुप में मौजूद मोदी समर्थकों को इसमें कुछ गलत नजर आ रहा है? भले बॉन्ड की खबरें अखबारों में नहीं छप रही हैं, लेकिन जिस कंपनी ने स्पेक्ट्रम के आवंटन के आसपास के दो महीने में डेढ़ सौ करोड़ का चंदा bjp को दिया, उसके सत्तर हजार जागरूक कर्मचारियों के बीच कुछ तो चर्चा चलती ही होगी। इन सब की सैलरी सात या आठ प्रतिशत ही बढ़ती होगी। हर बार कहा जाता होगा कि मार्केट टाइट है, कंपनी के पास पैसा नहीं, जो मिल रहा है उसी को प्रभु कृपा समझ लीजिए। और यहां उनकी कंपनी दो महीने में डेढ़ सौ करोड़ रुपए का चंदा bjp को दे आती है। तो क्या वे बहस नहीं करते होंगे कि ये चंदा है या रिश्वत, और इसकी खबरें अखबारों में क्यों नहीं छप रही? एयरटेल से जुड़े सत्तर हजार से अधिक कर्मचारियों को हमारे कमेंट बॉक्स में आकर अपनी खुशी का इजहार करना चाहिए और गाना गाना चाहिए कि आएगा तो वही। हम भी तो देखें कि इस खबर के आने के बाद आप कितना गर्व महसूस कर रहे हैं। कम से कम अपने व्हाट्सएप ग्रुप में मेरा वीडियो ही शेयर कर दीजिए। इलेक्टोरल बॉन्ड पर यह हमारा सत्रहवां वीडियो है, सभी देख लीजिए। पहले तो इन कंपनियों का परिवारवाद समझाता हूं। एक कंपनी से कई कंपनियां निकलती चली जाती हैं। भारती एयरटेल ने डेढ़ सौ करोड़ का चंदा तो दिया ही, साथ में भारती टेलीमीडिया जो भारती एयरटेल की सहायक कंपनी है, उसने भी भाजपा को सैंतीस करोड़ का चंदा दिया है। भारती एयरटेल ने भाजपा को कुल एक सौ संतानवे करोड़ का चंदा दिया है। एक और कंपनी है भारती इंफ्राटेल, जिसने चंदा दिया है। इस तरह भारती समूह की तीनों कंपनियों ने भाजपा को दो सौ छत्तीस करोड़ से अधिक का चंदा दे दिया। इसमें से डेढ़ सौ करोड़ के चंदे का हिसाब सैटेलाइट स्पेक्ट्रम के आवंटन के आसपास से जुड़ा है। यूटेलसेट वनवेब नाम की एक ग्लोबल कंपनी है, इसमें भारती एंटरप्राइजेस की सबसे अधिक हिस्सेदारी है। भारत में इसकी सहायक कंपनी का नाम है वनवेब इंडिया। यूटेलसेट उपग्रह कंपनी है। क्या इस कंपनी को सैटेलाइट स्पेक्ट्रम देने के लिए नीलामी करने का नियम बदल दिया गया, और क्या नियम बदलने के बदले कंपनी ने bjp को डेढ़ सौ करोड़ का चंदा दिया? इलेक्टोरल बॉन्ड का डेटा बता रहा है कि ऐसा कुछ हो सकता है, क्योंकि दो बार में डेढ़ सौ करोड़ रुपए bjp को दिए गए हैं। आधा हिस्सा नियम बदलने से पहले और आधा नियम बदलने के बाद। और नियम क्या बदला?
आपको याद होगा, यूपीए के समय टेलीकॉम सेक्टर के स्पेक्ट्रम की नीलामी नहीं हुई थी। इसे बड़ा घोटाला बताया गया कि नीलामी होती तो सरकार को और अधिक राजस्व मिल जाता। सुप्रीम कोर्ट ने 2012 में बिना नीलामी के दिए गए 122 लाइसेंस को रद्द कर दिया। उसके बाद नीलामी कराने के आदेश दिए गए। गुजरात के मुख्यमंत्री के तौर पर नरेंद्र मोदी यही बातें किया करते थे। उनके उस समय के ट्वीट और भाषण आपको मिल जाएँगे। इस मुद्दे ने मोदी के लिए लहर पैदा की और 2014 में वे प्रधानमंत्री बन गए। तो मोदी राज में क्या हुआ? जब सैटेलाइट स्पेक्ट्रम की बारी आई तो क्या नीलामी का रास्ता अपनाया गया? नहीं। यह नियम क्यों बदला गया? किसी अखबार में यह खबर छपेगी तब तो जनता को पता होगा। जनता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से पूछेगी। तीन वेबसाइट पर यह खबर है जिसे देश के कई बड़े अखबार, खासकर हिंदी के कूड़ा अखबार, छापने की हिम्मत नहीं कर सकते। अफसोस कि आपके घर में हिंदी के यही रद्दी अखबार कई साल से आए जा रहे हैं। news मिनट और स्क्रोल ने लिखा है कि जुलाई 2023 में केंद्र सरकार ने नियम बदलकर नीलामी के जरिए स्पेक्ट्रम देने की अनिवार्यता समाप्त कर दी। ऐसा करने से पहले और ऐसा करने के बाद भारतीय समूह ने भारतीय जनता पार्टी को दो बार में बॉन्ड के जरिए कुल 150 करोड़ रुपए का चंदा दिया। नवंबर 2023 में दो कड़ियों में पहले 100 करोड़ और फिर 50 करोड़ का चंदा दिया गया, जिसे भाजपा ने भुना भी लिया। जैसे ही केंद्र सरकार ने सैटेलाइट स्पेक्ट्रम की नीलामी की अनिवार्यता खत्म कर दी, नया कानून संसद में पेश किया गया। भारतीय समूह ने बॉन्ड खरीद लिया। एक महीने के भीतर मोदी सरकार ने वन वेब को स्पेक्ट्रम पाने के लिए जरूरी मंजूरी दे दी। उसके तहत अब मोबाइल और इंटरनेट की सुविधा उपग्रह के जरिए दी जानी है। क्या यह किसी प्रकार का घोटाला नहीं है? आखिर नीलामी की अनिवार्यता क्यों खत्म की गई? क्या किसी खास कंपनी पर कृपा बरसाने के लिए और उससे 150 करोड़ रुपए का चंदा लेने के लिए? हालाँकि अभी सरकार ने सैटेलाइट स्पेक्ट्रम का आवंटन नहीं किया है, लेकिन नीलामी से पहले और नीलामी खत्म करने के बाद भारतीय समूह का bjp के लिए 150 करोड़ का बॉन्ड खरीदना गंभीर सवाल खड़े कर रहा है। आखिर इतनी जल्दी क्या थी? जुलाई में तय हुआ था नीलामी से सैटेलाइट लाइसेंस नहीं दिया जाएगा और दिसंबर 2023 में मोदी सरकार ने कानून भी बना दिया। जिस समय यह कानून संसद में पास हुआ, याद कीजिए संसद से कुल 143 सांसद निलंबित कर दिए गए थे। ध्वनि मत से यह बिल पास हुआ। यही नहीं, सरकार सुप्रीम कोर्ट भी गई कि इस फैसले को न्यायिक मंजूरी मिल जाए। नया कानून बनते ही इसकी दौड़ में एक ही कंपनी बच गई, वन वेब इंडिया, जिसे स्पेक्ट्रम पाने के लिए जरूरी लाइसेंस और स्पेस ऑथराइजेशन दोनों मिल गई। जबकि रिलायंस जियो जैसे घरेलू टेलीकॉम दिग्गजों से लेकर एलन मस्क की स्टारलिंक समेत कई विदेशी कंपनियाँ भारत में सैटेलाइट स्पेक्ट्रम की होड़ में शामिल थीं। रिलायंस और वोडाफोन ने नीलामी से स्पेक्ट्रम देने की नीति की मांग की थी। यह सब न्यूज लॉन्ड्री, news मिनट और स्क्रोल की वेबसाइट पर छपा है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रिलायंस ने रिटायर्ड न्यायमूर्ति के एस राधाकृष्णन की कानूनी राय भी प्रस्तुत की। राधाकृष्णन ने कहा कि नीलामी उपग्रह आधारित संचार के लिए स्पेक्ट्रम आवंटित करने का एकमात्र स्वीकार्य तरीका था। उन्होंने बताया कि उपग्रह और स्थलीय स्पेक्ट्रम के बीच कोई स्पष्ट अंतर नहीं है, इसलिए दोनों पर एक ही प्रक्रिया लागू होनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश के S Radhakrishnan 2G spectrum मामले की सुनवाई में भी शामिल रहे थे। भारती समूह ने नीलामी की नीति का विरोध किया था। सेवानिवृत्त न्यायाधीश की राय हो या स्पेक्ट्रम की अनिवार्य नीलामी का सुप्रीम कोर्ट का आदेश, मोदी सरकार पर किसी का असर नहीं पड़ता है। स्क्रोल की रिपोर्ट में ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के लीगल एक्सपर्ट कुश अमीन का बयान छपा है कि यह कहना उचित होगा कि अगर यूटेलसेट वनवेब को भारती द्वारा चुनावी बॉन्ड की खरीद और भाजपा को उनके दान के बारे में पता था तो यूके ब्राइबरी एक्ट के तहत उनके अपराधी होने की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता है। सीधा सीधा यह मामला रिश्वत देने का हो सकता है। 21 नवंबर 2023 को यूटेलसेट वनवेब केंद्र सरकार से सैटेलाइट ब्रॉडबैंड लाइसेंस प्राप्त करने में कामयाब हो गई। विपक्ष को इसका अंदेशा था। जब सरकार कानून लेकर आई तब भी विपक्ष ने आलोचना की। उसमें तो यही बात थी कि नीलामी से आवंटन नहीं हुआ। क्या bjp को पता था कि मोदी सरकार ने भी वही किया है जो मनमोहन सिंह की सरकार के समय किया गया था? हाल ही में bjp ने चुनाव प्रचार के लिए 2G घोटाले को लेकर प्रचार वीडियो बनाया। 21 मार्च को कांग्रेस ने इस वीडियो में किए गए सभी भ्रामक दावों को लेकर चुनाव आयोग से शिकायत भी की थी।
निहायत ही भ्रमित करने वाला वीडियो चला रही है भारतीय जनता पार्टी अपने ऑफिशियल हैंडल से। मिनिस्ट्री ने भी चलाया, तमाम नेताओं ने चलाया, तमाम मंत्रियों ने चलाया 2G को लेकर कुछ। 2G court में हो चुका है कि कोई कल्पेबिलिटी नहीं है, तो ऐसा भ्रमित करने वाला वीडियो 10 साल बाद क्यों दिखाया जा रहा है? इसके लिए हमने उस पर्टिकुलर कंटेंट पर अपनी शिकायत दर्ज की है और चुनाव आयोग से अपेक्षा है कि उसको हटाया जाएगा। तो हमें पूरी आशा है कि क्योंकि model code of conduct kick in हो गया है और एक लेवल प्लेइंग फील्ड के चलते भ्रमित करने वाले ऐड, पूरा फेक news, पूरी तरह से जो झूठ फैलाया जा रहा है, वो कमीशन खुद उसको स्वतः संज्ञान लेकर उस पर एक्शन करेगा।
इलेक्टोरल बॉन्ड, कुछ इसे चुनावी चंदे का धंधा कहते हैं, कुछ चंदा धंधा।
आप जैसा भी कह लें, आज अगर इसकी रिपोर्टिंग होती, अखबारों में बारीकी से खबरें छपती, तो मोदी समर्थक भी जान पाते कि ईडी ने रेड किया तो उस कंपनी ने bjp को कई सौ करोड़ का चंदा क्यों दिया। मोदी समर्थक यह भी जान पाते कि पॉलिसी बदलवाने की बात आई तो पहले या बाद में किसी कंपनी ने चंदा क्यों दिया और यह मामला है क्या। सबसे ज्यादा अंधेरे में अगर कोई है तो आज मोदी समर्थक हैं। उन्हें कुछ पता ही नहीं कि इस बॉन्ड के पीछे कितना बड़ा खेल हो गया, उनके विश्वास के साथ धोखा हुआ। उन्हें यही पता है कि सारे दलों को पैसा मिला है, जबकि यह मामला तो इसका है ही नहीं कि पैसा सबको मिला है। मामला यह है कि एक असंवैधानिक और अवैध कानून मोदी सरकार ने बनाया। इस कानून के पीछे कंपनियां तभी क्यों चंदा देती हैं या देने के लिए मजबूर होती हैं जब उनके यहां ईडी का रेड पड़ता है। स्क्रोल के आयुष तिवारी की रिपोर्ट आपको कहीं नहीं मिलेगी, मगर आयुष ने दिखा दिया है कि कोटक फर्म ने bjp को 60 करोड़ का चंदा दिया। उसी समय दिया जब भारतीय reserve bank Kotak Mahindra bank को लेकर फैसला देने वाला था। रिजर्व बैंक का कहना था कि कोटक महिंद्रा में उदय कोटक की हिस्सेदारी एक सीमा से ज्यादा नहीं हो सकती। इस बात को लेकर कई वर्षों तक बहस चली, मगर जनवरी 2020 में आरबीआई उदय कोटक के पक्ष में फैसला देता है और आउट ऑफ कोर्ट समझौते के लिए मान जाता है। आयुष तिवारी ने लिखा है कि समझौता होने से कुछ महीने पहले कोटक ग्रुप bjp को 35 करोड़ रुपए का चंदा देता है। इसमें से 10 करोड़ समझौते करने के फैसले के कुछ दिन पहले दिया जाता है। कोटक ग्रुप की एक और कंपनी है इन्फिना फाइनेंस प्राइवेट लिमिटेड, अप्रैल 2021 में bjp को 25 करोड़ रुपया देती है। तीन हफ्ते बाद रिजर्व बैंक ऐलान करता है कि उदय कोटक कोटक महिंद्रा बैंक के सीईओ और मैनेजिंग डायरेक्टर बने रहेंगे। 2019 में उदय कोटक ने सार्वजनिक रूप से इलेक्टोरल बॉन्ड की नीति की आलोचना की थी, मगर एक साल बाद उनकी कंपनी 60 करोड़ का चंदा देती है। 60 करोड़ रुपए का चंदा एक ही पार्टी को मिलता है और वो है bjp. कोटक ने किसी और राजनीतिक दल को पैसा नहीं दिया। ऐसा लग रहा है कि इस कानून के बहाने चंदा वसूली की दुकान खोल दी गई थी। चंदा दो धंधा लो, चंदा नहीं दोगे तो छापे मारेंगे। और सारी चीजों को गुप्त इसलिए रखा गया था कि जब कंपनियों की गर्दन मरोड़ी जाएगी और उनसे पैसा निकलवाया जाएगा तो वे उफ तक नहीं कर पाएंगे, ना किसी को बता पाएंगे। इसलिए अपारदर्शिता नहीं बताने का स्वांग रचा गया लगता है। स्क्रोल ने कोटक महिंद्रा बैंक और रिजर्व बैंक दोनों को अपने सवाल भेजे, लेकिन रिपोर्ट प्रकाशित होने तक इनका जवाब नहीं आया। यही हो रहा है, पूछा जा रहा है मगर जवाब नहीं दिया जाता। आपको एक पुरानी खबर की याद दिलाना चाहता हूं। डोलो 650 की। अगस्त 2022 में the Hindu, Indian Express, Quint और अनेक जगहों पर माइक्रो लैब्स की डोलो 650 को लेकर विस्तार से खबरें छपी हैं। जुलाई 2022 में आयकर विभाग ने दवा बनाने वाली कंपनी के 36 ठिकानों पर छापे मारे और आरोप लगाया कि कंपनी ने अनैतिक तरीका अपनाकर इस दवा को प्रमोट किया है। डॉक्टरों को उपहार और रिश्वत के तौर पर एक हजार करोड़ रुपए बांटे गए हैं। इस बात को एक एनजीओ ने सुप्रीम कोर्ट के सामने भी रखा। जिस बेंच के सामने यह बात रखी गई उसमें आज के chief justice D Y Chandrachud और तत्कालीन जस्टिस ए एस बोपाना सुनवाई कर रहे थे। उस समय कंपनी का बयान छपा था कि हजार करोड़ की रिश्वत असंभव है और यह कहा गया कि निरर्थक और आधारहीन आरोप लगाए गए हैं। तब डोलो 650 को लेकर एक चैनल के एक एंकर ने भारी तूफान मचाया था। इस मामले में ताजा स्थिति क्या है? एक हजार करोड़ के आयकर की चोरी या रिश्वत के आरोप पर क्या अंतिम कार्रवाई हुई है, हम बताने में असमर्थ हैं। कोरोना के समय डोलो 650 की बिक्री बेतहाशा बढ़ गई थी। कई सारे डॉक्टर ये दवा लिखने लगे, तो हमने इसका जिक्र चुनावी चंदे के बॉन्ड की रिपोर्ट में इसलिए किया क्योंकि इसे बनाने वाली कंपनी माइक्रो लैब्स ने बॉन्ड के जरिए सात करोड़ का चंदा सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा को दिया। एसकेएम सिक्किम में सत्ता में है और यहीं पर माइक्रो लैब्स की सबसे बड़ी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है। एक्सपर्ट बताते हैं कि जिन इलाकों में फार्मा की यूनिट लगती है वहां अक्सर प्रदूषण के चलते स्थानीय लोग विरोध करते हैं। ऐसे में कंपनियों को राज्य सरकार का सहयोग चाहिए होता है। इसके अलावा केवल राज्य की सरकार ही फार्मा कंपनियों पर किसी प्रकार की कार्रवाई कर सकती है। उन मामलों में भी जहां कंपनी पर दवा की गुणवत्ता को लेकर सवाल उठते हैं। news मिनट इस बारे में पहले ही रिपोर्ट कर चुका है कि सात ऐसी फार्मा कंपनियों ने चंदा दिया है जो दवा टेस्ट में फेल हो चुकी थीं। हमने पहले के वीडियो में आपको बताया था कि महाराष्ट्र के ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन की जांच में कुछ दवाएं फेल हुई, इन्हें बनाने वाली कंपनियां गुजरात की थीं, उन्होंने करोड़ों का चंदा bjp और शिवसेना को दिया। उस समय दोनों की महाराष्ट्र में साझा सरकार चल रही थी। news मिनट ने फार्मा सेक्टर द्वारा दिए जाने वाले चंदे को लेकर एक और रिपोर्ट की है। फार्मा सेक्टर की 35 कंपनियों द्वारा कुल 945 करोड़ रुपए का चंदा दिया गया है। इसमें से कम से कम 22 कंपनियों ने अपने राज्य के सत्तारूढ़ दल को पैसा दिया है। आपकी दवा महंगी होती है, इलाज में आपका घर, आपकी जमीन बिक जाती है, मगर दवा बनाने वाली कंपनियां 945 करोड़ का चंदा राजनीतिक दलों को बांट रही हैं। इसमें सबसे ज्यादा भाजपा को तीन चौरानवे करोड़ रुपया मिला है। दूसरा, तेलंगाना की बीआरएस को 328 करोड़, कांग्रेस को 115 करोड़ मिला है। चुनावी चंदे के धंधे में सौदा आपका हो गया, आपको धोखे में रखा गया, आपको लगा कि छापे पड़ रहे हैं, भ्रष्टाचार के खिलाफ कार्रवाई हो रही है, लेकिन यहां तो छापे के बाद वही कंपनी bjp को चंदा दे आ रही है। तो आपको पता नहीं चला कि इसके पीछे कुछ और खेल भी हो सकता है।
To us as journalists, I think what became evident for those who were digging through the corporate records is that several stories that were told of crony capitalism having died in India in a little while has not happened. There is clear evidence that it pro- proliferated. Instead, that it was given a legal cover. What was seen as corruption earlier was now legally justified as something very good to do, uh, to the point that we were amazed as journalists particularly, that the government would defend a scheme which has now come out to show that money was being funneled. And this was not legitimate white money in all cases, in some cases it was. We also found that there are public listed companies which were passing on money to political parties without passing resolutions in their boards, because public listed money companies run by the money that shareholders like you and I put in them. They need to be accountable to their shareholders for what they do.
क्या आप जानना ही नहीं चाहेंगे कि इन छापों के जरिए कंपनियों से वसूली हो रही थी? अरविंद केजरीवाल के केस में ही देखिए, अरबिंदो फार्मा का निदेशक सरकारी गवाह बनता है, उसने नाम लिया, केजरीवाल जेल जाते हैं और इसी कंपनी ने 50 करोड़ का चंदा bjp को दे दिया है। जानने की बात तो यह भी है कि इन कंपनियों के पास 100 करोड़, 200 करोड़, 250 करोड़ देने के लिए कहां से इतने पैसे आ रहे हैं? यह बिजनेस स्टैंडर्ड में छपी एक रिपोर्ट है। इसके अनुसार चंदा देने वाली 30 कंपनियां बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज से जुड़ी हैं। इन कंपनियों ने 5 साल में 600 करोड़ से अधिक का चंदा दिया है, मगर सभी 30 कंपनियों ने अपनी सालाना रिपोर्ट में इसकी जानकारी नहीं दी है। केवल 8 कंपनियां ही ऐसी हैं जिन्होंने बॉन्ड या किसी भी तरह के राजनीतिक चंदे का अपनी सालाना रिपोर्ट में जिक्र किया है। इनमें से भारती टेलीकॉम ने 5 साल में 241 करोड़ का चंदा दिया और अपनी सालाना रिपोर्ट में हर साल जानकारी देने वाली अकेली कंपनी यही है। हरियाणा के डीएलएफ समूह की कम चर्चा हुई। 2018 में हरियाणा पुलिस ने प्रियंका गांधी के जीवन साथी रॉबर्ट वाड्रा और डीएलएफ के खिलाफ एफआईआर कर दी। जमीन के सौदे को लेकर भ्रष्टाचार, फ्रॉड के आरोप लगे और गोदी मीडिया पर दिन रात बहस चलाई गई। मगर 5 साल बाद bjp सरकार ने हाईकोर्ट में जाकर कह दिया इस डील में कानून का कोई उल्लंघन नहीं हुआ है। बाद में राज्य सरकार क्लीन चिट से मुकर गई। अब पता चला है कि डीएलएफ ने 170 करोड़ रुपए bjp को दिए हैं। अक्टूबर 2019 से लेकर नवंबर 2022 के बीच डीएलएफ ने जितने का बॉन्ड खरीदा, सारा का सारा पैसा अकेला bjp को गया। मतलब जिस पर आप डील और धांधली का आरोप लगाते हैं उसी से 170 करोड़ रुपए वसूल लेते हैं। रियल एस्टेट कंपनियों में सबसे अधिक चंदा डीएलएफ ने दिया है। 26 कंपनियाँ ऐसी हैं जिनके खिलाफ जाँच एजेंसियों की कार्रवाई चल रही है और उन्होंने बॉन्ड खरीदे हैं। इनमें से 16 कंपनियाँ ऐसी हैं जिन्होंने छापे के बाद बॉन्ड खरीदे। इंडियन एक्सप्रेस ने अपनी जांच में पाया है कि जांच एजेंसियों से घिरी 26 कंपनियों ने जो चंदा दिया है उसका करीब 38 प्रतिशत पैसा bjp को मिला है। अप्रैल 2019 से लेकर फरवरी 2024 के बीच इन कंपनियों ने 700 करोड़ रुपए के बॉन्ड खरीदे, लेकिन जांच के बाद इन सभी ने कुल चार हजार चार सौ उन्यासी करोड़ के बॉन्ड खरीदे। अब आप ही बताइए, छापा पड़ने के बाद 26 कंपनियाँ चार हजार चार सौ उन्यासी करोड़ का बॉन्ड खरीदती हैं। जिनके खिलाफ मामला चल रहा है वो कंपनियाँ इतनी मेहरबान क्यों हो जाएँगी? इनमें से 10 ऐसी कंपनियाँ हैं जिन्होंने 100-100 करोड़ चंदा दिया। आमतौर पर तो यही होता है कि पुलिस किसी को पकड़ ले और पुलिस को पैसा दे तो इसे रिश्वत कहते हैं। तो कंपनियों के मामले में इसे रिश्वत क्यों नहीं कहा जाना चाहिए? आरटीआई कार्यकर्ता लोकेश बत्रा ने एक और महत्वपूर्ण जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि मार्च 2018 से जनवरी 2024 के बीच 28,030 करोड़ के बॉन्ड खरीदे गए। इनमें से 15,567 करोड़ का भुगतान डिजिटल तरीके से हुआ और बारह करोड़ का भुगतान चेक और डिमांड ड्राफ्ट से हुआ, यानी कुल लेन देन का चवालीस दशमलव पांच प्रतिशत हिस्सा फिजिकल रूप में हुआ। लेकिन रिजर्व बैंक चाहता था कि केवल डिजिटल तरीके से ही किया जाए, तो इतनी बड़ी राशि चेक और डिमांड ड्राफ्ट से क्यों ली जा रही थी? गोदी मीडिया भारत के लोकतंत्र के साथ गहरा विश्वासघात कर रहा है। बाजार से लेकर सरकार तक इसे करोड़ों रुपए का विज्ञापन देती है। क्या इसके news रूम में देश के सबसे बड़े घोटाले की रिपोर्टिंग करने वाले योग्य पत्रकार नहीं हैं? हो ही नहीं सकता है। एक तरफ जब देश का सारा मीडिया भागकर गुफा में छिप गया है, ईडी और मोदी से थर-थर कांप रहा है, सत्ता के चरणों में लौट गया है, scroll news, news minute, reporters collective के पत्रकार कितनी मेहनत कर रहे हैं, उनके पास ज्यादा संसाधन नहीं है। इसी समय में वे अपने आप को जोखिम में डाल रहे हैं। चुनावी चंदे का इतना बड़ा घोटाला आपके सामने ला रहे हैं। इस घोटाले में जो सब कुछ दिख रहा है, किस कंपनी ने बॉन्ड खरीदा, छापे के बाद खरीदा, पॉलिसी बदलवाने के बाद खरीदा, वो पैसा किसे गया, तब भी इसकी रिपोर्टिंग बंद है। इसलिए इनकी रिपोर्टिंग को और हमारे वीडियो को जन-जन तक पहुंचाइए, लोगों को पकड़ पकड़ कर दिखाइए। ये लड़ाई साधारण नहीं है, हर किसी को ये लड़ाई लड़नी पड़ेगी। एक समय था जब छोटे-छोटे घोटाले की खबरें घर-घर पहुंचती थी, आज घरों तक खबरों के पहुंचने के रास्ते चारों तरफ से बंद कर दिए गए हैं। नमस्कार, मैं रवीश कुमार।